Good morning student, Saint Angels की ऑनलाइन क्लास में आज हम HINDI VYAKARAN में चैप्टर वन BHASHA LIPI और VYAKARAN पढ़ेंगे। हमारे चैप्टर का नाम है BHASHA LIPI और VYAKARAN। सबसे पहले पढ़ेंगे हम भाषा। भाषा किसे कहते हैं? देखिए, हिंदी में भाषा, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। सामाजिक प्राणी से तात्पर्य है कि मनुष्य समाज में रहता है। वह पहले परिवार में रहता है, फिर आस पड़ोस और फिर अपने नगर, फिर इस तरह से बहुत सारे लोग सब एक साथ मिलकर रहते हैं तो वो एक समाज कहलाता है। और समाज में रहने के लिए उसे अपने विचारों को दूसरे तक पहुंचाने के लिए बोलने की आवश्यकता होती है, भाषा की ज़रूरत होती है। उसी भाषा को वह बोलकर, लिखकर व्यक्त करता है, चाहे वो बोलकर बताए, चाहे वो लिखकर बताए। और दूसरे और दूसरों को, जो दूसरे व्यक्ति होते हैं उनको विचारों को सुनकर, जो दूसरे व्यक्ति होते हैं उनके विचारों को सुनकर या पढ़कर समझता है। अपने विचारों को दूसरों के सामने बोलकर या लिखकर व्यक्त करता है और दूसरों के विचारों को सुनकर या पढ़कर समझता है। इस प्रकार विचारों एवं भावों का आदान प्रदान भाषा के माध्यम से ही संभव होता है। या दूसरे शब्दों में हम कहें तो देखिए, भाषा वह साधन है, भाषा वह साधन है जिसके माध्यम से हम बोलकर, सुनकर, लिखकर और पढ़कर अपने विचारों एवं भावों का आदान प्रदान करते हैं। तो इस प्रकार हमने ये जाना कि भाषा किसे कहते हैं। और देखिए आगे, संसार में अनेक भाषाएं बोली जाती हैं, जैसे हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, चीनी, फ्रेंच, जर्मन, जापानी, उर्दू, अरबी, फारसी आदि। बहुत सारी भाषाएं बोली जाती हैं। हमारे देश भारत में भी अनेक भाषाएं बोली जाती हैं, जैसे हिंदी, पंजाबी, गुजराती, मराठी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ आदि। भाषा के रूप, अब देखिए आते हैं भाषा के रूप। हिंदी भाषा का निम्नलिखित तीन रूपों में प्रयोग होता है। अभी हमने बताया आपको कि भाषा किसे कहते हैं।
एक व्यक्ति को बोलने के लिए अपने विचारों को प्रकट करना होता है, अपने भावों को बताना होता है और वो कौन-कौन से माध्यम से उनको व्यक्त करता है। नेक्स्ट हमने देखा कि संसार में बहुत सारी भाषाएँ हैं। फिर हमने देखा कि भारत में भी बहुत सारी भाषाएँ हैं। अब उन्हीं भाषाओं को तीन रूपों में बांटा गया है। सबसे पहले आता है हमारा मौखिक भाषा, फिर आता है हमारा लिखित भाषा, नेक्स्ट आता है हमारा सांकेतिक भाषा। सबसे पहले आता है हमारा मौखिक भाषा। ये भाषा का मूल रूप है, ये भाषा का मेन रूप जिसे हम कहते हैं। भाषा का यही रूप स्वाभाविक एवं व्यापक होता है, जिसे हम कहते हैं कि नेचुरली, जो अपने आप बता रहा है, अपने कोई पढ़ा हुआ नहीं बोल रहा है या अपने आप बोल रहा है, तो उसे कहते हैं स्वाभाविक भाषा। बच्चा अपने घर परिवार या आसपास के वातावरण से जो भाषा सीखता है, किससे सीखता है? बच्चा अपने घर परिवार, अपने पेरेंट्स से या आसपास के माहौल से जो भाषा सीखता है, वह भाषा का मौखिक रूप कहलाता है। भाषा के इस रूप का प्रयोग अनपढ़ लोग भी बड़ी आसानी से कर लेते हैं। इस रूप में विचारों का आदान प्रदान बोलकर और सुनकर किया जाता है। अतः दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं, मौखिक भाषा भाषा एक ऐसा रूप है जिसमें विचारों एवं भावों का आदान प्रदान बोलकर और सुनकर किया जाता है। जैसे उदाहरण देखिए, बातचीत, आपस में बातें करना, वाद विवाद करना, भाषण देना, कहानी सुनना, सुनाना, टेलीफोन पर बात करना आदि। ये है हमारे मौखिक भाषा के उदाहरण। अब देखिए लिखित भाषा किसे कहते हैं। जब व्यक्ति अपने भावों एवं विचारों को लिखकर दूसरों तक पहुंचाता है, जब व्यक्ति अपने भावों एवं विचारों को दूसरों तक लिखकर पहुंचाता है, या दूसरे शब्दों में हम कहें तो दूर बैठे किसी व्यक्ति को पत्र द्वारा अथवा पुस्तकों एवं पत्र पत्रिकाओं में लेख द्वारा अपने विचारों को प्रकट करता है, तब उसे भाषा का लिखित रूप कहते हैं। जैसे पत्र लिखना, कहानी पढ़ना, समाचार पत्र पढ़ना आदि लिखित भाषा के अंतर्गत आता है। लिखा हुआ पढ़ना भी लिखित भाषा के अंतर्गत ही आता है। अब नेक्स्ट देखिए, सांकेतिक भाषा किसे कहते हैं। जब संकेतों के द्वारा बात को समझाया और समझा जाता है तो उसे सांकेतिक भाषा कहते हैं। जैसे चौराहे पर यातायात नियंत्रित करता सिपाही। आपने देखा होगा कि चौराहे पर एक सिपाही खड़ा होता है जो अपने हाथों के संकेतों द्वारा वो आपको या यातायात को नियंत्रित करता है। क्रिकेट का एम्पायर निर्देश जो देता है, निर्देश देता है, वो भी हमारा सांकेतिक भाषा में आता है। मूक अर्थात जो बोल नहीं सकते, मूक बधिरों का वार्तालाप इत्यादि, जो सुन नहीं सकते और जो बोल नहीं सकते वो भी इस भाषा का प्रयोग करते हैं। इसके अतिरिक्त भाषा के अन्य रूप भी हैं, जैसे देश के अधिकांश लोगों द्वारा बोली और समझी जाने वाली भाषा को राष्ट्रभाषा कहते हैं। देश के अधिकांश लोगों द्वारा जो सबसे ज़्यादा बोली और समझी जाने वाली भाषा है उसको राष्ट्रभाषा कहते हैं। जो भाषा बालक अपनी माँ अथवा परिवार के सदस्यों द्वारा सीखता है उसे मातृभाषा कहते हैं। जिस भाषा को प्रयोग या जिस भाषा का प्रयोग सरकारी कामकाज में आधिकारिक रूप में किया जाता है उसे राजभाषा कहते हैं। भारत में एकात्मकता लाने के लिए विद्वानों एवं शिक्षाविदों ने भाषा के जिस रूप को मान्यता दी है उसे मानक भाषा कहते हैं। इस प्रकार हमने यहाँ पर ये पढ़ा कि भाषा किसे कहते हैं, भाषा के कितने रूप होते हैं और अन्य भाषाओं में भी या अन्य बोलियों में भी किस तरह से उसको बोला जाता है। अब जैसे एक देखिए कि बोली क्या होती है, बोली किसे कहते हैं। ये भाषा क्षेत्रीय रूप होता है, ये भाषा का जो रूप है वो क्षेत्रीय रूप होता है। किसी क्षेत्र विशेष में बोले जाने वाली भाषा को बोली कहते हैं। क्षेत्र से तात्पर्य रहता है कि आप अपने एरिया के अकॉर्डिंग, जैसे भोजपुरी की भाषा थोड़ा सा अंतर है, ब्रज भाषा, मारवाड़ी, राजस्थानी आदि। तो क्षेत्र के अनुसार बोली जो बोली जाती है उसको बोली कहते हैं।
चौदह सितंबर को संविधान के अनुच्छेद 343 में 14 सितंबर को 14 सितंबर को संविधान के अनुच्छेद 343 में हिंदी को भारत की राजभाषा के रूप में सीमित किया गया था। किसके रूप में सीमित किया गया था? राजभाषा के रूप में सीमित किया गया था। इसीलिए इसीलिए प्रतिवर्ष, इसलिए प्रतिवर्ष इस दिन को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है।